नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का सपना देख रहे हैं युवाओं के लिए अच्छी खबर नहीं है। जितने भी डीएलएड प्रशिक्षु हैं किसी के लिए भी अच्छी खबर नहीं है। अच्छी खबर इसलिए नहीं है, वर्तमान सरकार का मूड किसी भी तरफ बदल सकता है। मैं साक्ष्य दिखाऊंगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, लोगों तक बात पहुंचाने का प्रयास करिएगा। आपको मालूम होगा अग्निवीर किस तरह से आ गया था, उस तरह से शिक्षक वीर आने की प्रबल संभावना है। क्यों है, कैसे है, आइए जान लेते हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश में लाखों पद खाली हैं और कम से कम अस्सी हज़ार पद पर भर्ती आनी चाहिए। सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग लंबे समय से चल रही थी। उम्मीद जगी थी कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी को बड़ा झटका लगा है तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2024 में आ जाएगी। लेकिन मैं आपको स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं कि 2024 में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आने वाली नहीं है। 25 में आएगी, कब आएगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। जो प्लानिंग के तहत कार्य किया जा रहा है वह 25 और 26 की प्लानिंग है, यानी कि 25 में वैकेंसी आएगी तो 26 में ख़त्म हो जाएगी, 27 में चुनाव है, यानी कि 26 में कंप्लीट हो जाएगी, 27 में चुनाव है। मैं क्यों कह रहा हूं कि अस्सी हज़ार भर्ती का सपना चूर चूर हो गया है, आइए जान लेते हैं। जब मैं आज के समाचार पत्र का अध्ययन कर रहा था तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि वर्तमान सरकार कुछ भी कर सकती है। आज के समाचार पत्र को आप लोगों ने पढ़ा होगा तो यूपी से डीएलएड कर सकेंगे देश भर के छात्र। जब देश भर के छात्र यूपी से डीएलएड कर सकेंगे तो भविष्य में ऐसा भी हो सकता है कि उत्तर प्रदेश में संविदा पर अग्निवीर जैसी व्यवस्था पर, यानी कि शिक्षक वीर जैसी व्यवस्था पर देश के किसी भी हिस्से से अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। सरकार की मंशा है, अगर आप नहीं करेंगे तो बहुत सारे बेरोजगार पड़े हैं सर, आ, शिक्षक वीर की भर्ती में शामिल होने के लिए, संविदा पर कार्य करने के लिए, आउटसोर्सिंग पर कार्य करने के लिए। ऐसी स्थिति परिस्थिति हो गई है। अगर वर्तमान सरकार ने प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करती तो आज यह स्थिति नहीं होती। आज स्थिति होती कि डीएलएड की सीटें खाली ही नहीं रहती। लेकिन ना शिक्षक भर्ती करने से आज डीएलएड की सीटें खाली हैं और समाचार पत्र में बड़े बड़े हेडिंग पर छापना पड़ रहा है कि यूपी से डीएलएड कर सकेंगे देश भर के छात्र। अब उत्तर प्रदेश का निवासी होने की वैधता समाप्त करने की तैयारी इस सत्र से डीएलएड प्रवेश के नियम में बदलाव करने जा रहा है। कौन करने जा रहा है? जो डीएलएड करवाता है। और मैं आपको बता दूं, यह आपको अंधकार की तरफ ढकेलने वाला है, या आपके भविष्य को बर्बाद करने वाला है, या आपको जड़ से खत्म करने वाला है। मुझे ऐसा प्रतीत होता है। क्यों प्रतीत होता है? अरे उत्तर प्रदेश में युवाओं की कमी है, उत्तर प्रदेश में लोगों की कमी है।
कल को उत्तर प्रदेश में इतनी भीड़ हो जाएगी, इतनी भीड़ हो जाएगी, अगर सरकार आउटसोर्सिंग पर 10 महीने के लिए कार्य कराना चाहेगी शिक्षकों की, तो लोग करने के लिए तैयार हो जाएंगे और इस उम्मीद से भविष्य में परमानेंट हो जाएंगे। तो उत्तर प्रदेश के युवाओं का अवसर समाप्त हो जाएगा। अब बोलो कि वर्तमान सरकार आपके हित में क्या कार्य कर रही है, तो क्या आप उम्मीद लगा सकते हैं? आपको कोई उम्मीद है कि वर्तमान सरकार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती अब देगी? नहीं देगी। अब अब 25 का वेट करिए, अब इंड में आएगी, 26 के पहले आएगी, इस पर जाने जिस तरह की स्थिति परिस्थिति बन रही है। उत्तर प्रदेश में युवाओं की कमी नहीं है, डीएलएड प्रशिक्षुओं की कमी नहीं है, लाखों की संख्या में बैठे पड़े हैं। लेकिन वर्तमान सरकार इनकम करने के लिए देश भर के छात्रों को डीएलएड कराने के लिए उत्तर प्रदेश में वैलिड कर रही है। अगर उत्तर प्रदेश में देश भर के छात्र वैलिड हो जाएंगे तो क्या देश भर के छात्र आने वाली प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, भविष्य में आने वाली प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आवेदन नहीं करेंगे? और इतनी संख्या हो जाएगी, इतनी संख्या हो जाएगी, लोग संविदा के लिए तरसेंगे, आउटसोर्सिंग के लिए तरसेंगे। तब आउटसोर्सिंग या संविदा यानी कि शिक्षक वीर, अग्निवीर जैसी योजना शिक्षक वीर ला दिया जाए सरकार के द्वारा, तब भी लोग करने के लिए तैयार हो जाएंगे, क्योंकि बेरोजगारी चरम पर होगी। इस बात को आपको समझ जाना चाहिए। इसलिए इस वीडियो को शेयर करें और जो नियम लगाया जा रहा है मुझे तो सही नहीं लग रहा है, अगर आपको सही लग रहा है तो आप भैया समर्थन करिए। मैं तो स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं, प्राथमिक शिक्षक भर्ती हर साल दे, चाहे बीस हजार पदों पर दे, तो आज यह स्थिति नहीं होती कि डीएलएड की सीटें नहीं भरती और देश भर से लोगों को बुलाने की आवश्यकता पड़ती। आप इससे कितना सहमत है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस वीडियो को शेयर करिए, मैं कह रहा हूं शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए, नहीं तो आप ओका बोका घर में बैठ के खेलते रहेंगे। जुड़िए Rcn News Today channel से और आवाज उठाइए, अपने आवाज को बुलंद करिए, बाकी आपकी इच्छा।